हेलो दोस्तों, मैं विनोद। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ इलेक्ट्रिसिटी का bill India post payment bank से किस तरह से करेंगे। किस तरह से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से आप अपना घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट करेंगे। आप चाहे किसी भी शहर में हो, आप किसी भी शहर का इलेक्ट्रिक का बिल आसानी से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से जमा कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से किसी भी इलेक्ट्रिसिटी का पेमेंट आप ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के थ्रू कर सकते हैं। आप देश के किसी भी कोने में रहते हैं, किसी भी क्षेत्र में रहते हैं, किसी भी शहर में रहते हैं, आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के थ्रू आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप इलेक्ट्रिसिटी का बिल अपने मोबाइल से पेमेंट करेंगे। आप अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का ऐप्स से लॉगिन कर लीजिए। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक पर लॉगिन करने के बाद आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे दिखाएगा, पे बिल्स, पे बिल्स पर क्लिक करते हैं ये आइकॉन आ जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी देखिए आप दिखा रहा है इलेक्ट्रिसिटी, आपको इलेक्ट्रिसिटी पर क्लिक करना है। इलेक्ट्रिसिटी पर क्लिक करते ही दोस्तों आप जहां रहते हैं वहां का इलेक्ट्रिसिटी का बोर्ड आपको चूज़ कर लेना पड़ेगा। देख सकते हैं ये सारे इलेक्ट्रिसिटी का बोर्ड दिखा रहा है। जिस जहां आप रहते हैं जो आपका इलेक्ट्रिसिटी का बोर्ड है उस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे एग्जांपल के तौर से देखिए टाटा पावर मुंबई, तो ये मुंबई पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिएगा कंज्यूमर नंबर दिखा रहा है। ये कंज्यूमर नंबर आपको दिखा क्या करना है, यहाँ डालना है कंज्यूमर नंबर। उसके बाद गेट बिल पर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं इस तरह का कंज्यूमर नंबर आपका बिल में आता है, आपको पता ही होगा। उसके बाद आपका अमाउंट दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट करना है। फिर से मैं दूसरा एक देखता हूँ दोस्तों, एग्जाम्पल के तौर से मैं जस्ट आपको शो करके दिखाना चाहता हूँ कि इस तरह से पेमेंट। अगर नोएडा में आप रहते हैं, नोएडा पावर है आपका, तो नोएडा पर नोएडा पावर पर क्लिक कीजिए। करना कंज्यूमर नंबर, जो आपका कंज्यूमर नंबर है वो आप यहाँ पर डालिए। डाल के आपको गेट बिल पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों देखिएगा कि आपका नाम दिखाएगा, कस्टमर नेम, अकाउंट नंबर दिखाएगा, कितना का बिल पेमेंट करना है, कब आपका ड्यू डेट है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर when to पे पर है, पे नाउ. उसके बाद अमाउंट आपका दिखाएगा कितना रुपया का बिल है। उसके बाद पेमेंट मेथड, पेमेंट मेथड पर क्लिक कीजिएगा, आपका अकाउंट नंबर दिखाएगा, कौन सा अकाउंट नंबर दिखाएगा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का जो अकाउंट नंबर है वो दिखाएगा। उसके बाद आपको पे पर क्लिक करना है। पे पर क्लिक करते ही आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट हो जाएगा। दोस्तों आज आप लोगों ने देखा कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से किस तरह से इलेक्ट्रिसिटी का पेमेंट किया जाता है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching this video.